लो गाइज जिवान करनी व्लॉक लग सभी का स्वागत है तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब्सक्राइब तो बहुत अच्छी आपको अप्छी लगती है तो लाइक शेर कमेंट्स करें और शुरू को लेकर एंट पर देखें तो फ्रेंड्स आज आने वादी है मेरी नन एक नन प्रेंड्स आना बताऊंगी हम क्या-क्या बनाएंगे तो चल्गी कि चलते हैं तो फ्रेंड्स देखें यह मेरा बेटा है यह अपने पाणडे पर खेल रहा है और यहां बच्चे देखिए यह मेरी नंच्चे बच्चे खेल रहे हैं प्रेंड हमने कडाई रख दी है और इसमें मैं आलू करने वादी हूं मैंने थोड़ा सा डाल के भी देखाया तो कडाई हमारी अच्छे से गरम हो गई है और यह हमारे आलू जिने हम तलेंगे फ्रेंड और बहुत ध्यान से हम इसमें डालेंगे ताकि छीट ना आ जाए तो हम फ्राइड आलू बना रहे हैं तो इसको हम तल रहे हैं चलिए फ्रेंड हम आलू को निकाल लेते हैं आलू डीफ प्राई हो गए हैं और इस तरीके से आलू को आप कडाई को साल्ड में रखेंगे तो सारा तेल इसका निकल जाएगा व्रेंड और हमें एक नृशबेपर पे इसको रख लेंगे नृशबेपर और रखेंगे तो सारा ऑईल अब जौप हो जाएगा इंड टीशू पेपर भी आप ले सकते हैं और बहुत अच्छे से हमारे आलू पके हैं ये तो और आलू हम डाल देंगे फ्रेंट्स और इदर हम निकाल रहे हैं मक्खन हमारा निकल चुकाया देखिए दोस्तो हम साथ में बना रहे हैं मश्रूम और मटर की सबजी तो मश्रूम मैंने काट लिए हैं और मैं इसको गरम पानी में थोड़ा सा वाश करूँगी ताकि अच्छे से ये साफ हो जाए आप अच्छे से इसको साफ कीजिए वापिस सम प्लेट में निकाल लेगे चलिए बनाना करते हैं स्टार्ट चलिए फ्रेंड्स मैंने कोकर रख दिया है मश्रूम मटर की सबजी बनाने के लिए और ओल भी मैंने इसमें डाल दिया है अच्छा ओल डालना है हमें और यह हैं कुछ खड़े मसाले तेजपत्ता दालची निकिस्टिक और जितने भी सारे खड़े मसाले होते हैं वही हैं काली मेर्ज सब यह हैं चलिए मैंस में डाल जाती है ओल हमारा अच्छे से गरम हो गया है और हम उसको चलाएंगे थोड़ा सा अच्छी कूपर में थोड़ा सा पानी था इसलिए ऐसी आवाज आ रही है तो थोड़ा सा मिन बूल लें क्योंकि इनकी खुश्बू बहुत अच्छी आती है अब हम इसमें डाल देंगे प्याज यह प्याज है जिसका मैंने पेश्ट बनाके रखा रहा है तो मैं यह डाल दूंगी इसमें और प्याज को हम बहुत अच्छे से फ्रेंड भूर लेंगे फ्रेंड्स हमारी प्याज देखे बुन चुकी है अब मैं इसमें हल्दी डाल दूंगी थोड़ी सी यह देखिए फ्रेंड्स हल्दी मैंने डाल दी है और यह टमाटर की फ्यूरी मैं डाल दूंगी और हम भूल लेंगे यह डाल के भी अच्छे से भूनेंगे जब तक तेल ने छोड़ गती है दोस्तों टमाटर भूल चुके हैं और भी छोड़ दिया है इसमें मैं डाल दूंगी दनिया तूखा पाउडर जो होता है कलर वाली मिर्ची और मश्रूम डाल दूंगी मैंस में कर दो हो हुआ हो झाल कर दो हो दूपाँ और ड़े खुराओा बहा है और अश्द सतितों टूंगी में सब्सक्राइब मटर भी डाल देंगे और मिक्स करेंगे अब हम पानी डाल देंगे नमक भी मैंने डाल दिया था दोस्तों और मिर्ची भी कलर वाली तो डाली थी दूसरी भी डाल दी थी अब मैं ढखकर लगाओंगी दोस्तों अब हम बना लेंगे आलू जो हमने तलके रखेते बने तो पड़े हैं बस जीरे से छोकने हैं तो कड़ाई में तेल मैंने डाल दिया है और तेल हमारा गरम हो चुका है जीरा डालेंगे आलू को छोड़ देंगे दोस्तों सारे आलू मैंने इसमें डाल दिये हैं ये देखिए अब इसमें कलर वाली मिर्ची डालूगी मैं तो यह हमारी मिर्ची है कलर वाली मैं अभी दूसरी मिर्ची भी इसमें डालूगी और अच्छे से करेंगे मिक्स तो दोस्तों मैंने आज यह वाली कुर्थी पहनी है देख सकते हैं यह गरम कुर्थी है उपर यह कोटी है और यह अलग से पहननी पढ़ती है और यह स्टॉल देख्षी मेरे इतना प्यारा स्टॉल है मुझे बहुत अच्छा लगता है इस तरीके से स्टॉल है पूरा दोस अच्छी लगती हो तो मुझे आप लाइब करते हैं दोस्तों हमारी आलू की सब्जी बनके तयार हो चुकी है देखे किती बढ़िया हमारी आलू की सब्जी बनी है इस पे आप हरा धनी डाल देजिए तो अच्छी लगेगी और भी और यहां हमारी बटर और मश्रूम की सब्जी भी बिल्कुल रेल्डी हो चुकी है किसी बढ़िया लग रही है फ्रेंड्स बताना आपको कैसी लगी हमारी सब्जी कमेंट्स में दोस्तों ये देखिए हमारी सब्जी बनके त्यार हो गई है ये हैं हमारा रायता ये हैं बटर और मश्रूम की सब्जी और ये हैं हमारे आलो की सब्जी कैसी लगी मुझे बताना कमेंट्स करके फ्रेंड्स अपका खाना हो चुका है हमारी या बस जी जी खाये फ्रेंड्स और ये मेरी नन्हा जिनसे मुझे आपको मिलomanा था हाई वोल्दो पीशा जातों आप मिली चुके हो आरे हैं जीजा जी आपको यह नहीं आरे हैं इसमें पिंका लगा हाट लगी तो लाइक करना श्रेक करना तो मिलते हैं अप्रेंड साब करें देखो यह वाली हाट वाली